कक्षा 11 के ही सभी विद्यार्थियों को आज की क्लास में स्वागत है। आज हम शुरू कर रहे हैं कृषि विज्ञान AGRICULTURE. तो हमारा आज का फर्स्ट जो पहला अध्याय है वो है भारतीय कृषि का इतिहास, शाखाएँ एवं महत्व एवं क्षेत्र, Indian agriculture history, branches, scope and their importance. ठीक है, आज हम इस क्लास में इस चैप्टर की शुरुआत कर रहे हैं। काफ़ी बेहतर और सुंदर होने वाली है क्लास आज की, तो क्लास को शुरू से लास्ट तक देखना है। और नोट्स इसके टेलीग्राम चैनल पर अपलोड हो चुके हैं, तो वहाँ से आप नोट्स देख सकते हैं और लिख भी सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास को। सबसे पहला पॉइंट है हमारे पास में कि हमारे देश, हमारे देश की लगभग 70% आबादी कृषि व कृषि उद्योगों पर निर्भर है। किस पर निर्भर है? 70% आबादी हमारे देश की कृषि उद्योगों व कृषि पर निर्भर है। प्राचीन काल से ही भारत कृषि प्रधान देश रहा है। कैसा देश रहा है? कृषि प्रधान देश रहा है। चलिए थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट पॉइंट है अगला नंबर 2, ये कहना चाह रहा है कि हमारे भारत के प्राचीन ग्रंथों वृक्षायुर्वेद, कृषि पाराशर, कृषि सूक्त, अथर्ववेद, ऋग्वेद आदि का अध्ययन करने से स्पष्ट होता है कि प्राचीन समय से ही कृषि भारत में अपना विशिष्ट स्थान रखते हैं। हमें यदि पुरानी हिस्ट्री को जानना है, पुराने बातों को सीखना है, पुरानी बातों के बारे में जितनी भी जानकारी एकत्रित करनी है, जैसे हम हिस्ट्री की बात करें तो पुराने महाराजाओं के बारे में हमें इतिहास में पढ़ने को मिलता है, तो उसी प्रकार से कृषि का यदि देखना है हमें, ऐसे तो हमें इतिहास में भी कृषि के बारे में देखने को मिलता है, लेकिन उससे अधिक हमें स्टडी करनी है, अध्ययन करना है, पूरे उसकी जानकारी को एकत्रित करना है। पहले खेती कैसे करते थे, क्या होता था, क्या प्रक्रिया वो अपनाते थे और बीजों का उत्प-, फसल उत्पादन किस प्रकार से होता, कटाई किससे करते थे, तो वो सभी हमें अगर डिटेल से देखना है तो हम कहाँ पढ़ते हैं? वृक्षायुर्वेद, पाराशर, कृषि सूक्त, अथर्ववेद, ऋग्वेद, इनमें, इन वेदों में क्या है कि हमारे प्राचीन ग्रंथ और इन वेदों में ऐसी प्रमाणिक रूप से इसका विशिष्ट क्या कर रखा है, लेख लिख लेख लिख रखा है, तो उसके माध्यम से हम उसकी जानकारी ले सकते हैं कि कृषि भारत में अपना विशिष्ट स्थान रखती है, कब से? प्राचीन समय से। ठीक है, अगला पॉइंट नंबर दो, नंबर तीन पॉइंट, मनुष्यों मनुष्यों की अधिकांश आवश्यकताओं की पूर्ति कृषि द्वारा ही होती है। मैं यहाँ पर थोड़ा सा बेसिक रूप से आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो मनुष्यों की अधिकांश आवश्यकताओं की पूर्ति कृषि कृषि द्वारा ही होती है। जैसे आहार हो गया, खाने का जो भाग हो गया, पहनने के कपड़े हो गए, आवास हो गया, रहने की सुविधा हो गई, ये सभी किससे पॉसिबल हैं? तो ये सभी पॉसिबल हैं कृषि के द्वारा। तो इन सभी आवश्यकताओं की पूर्ति कृषि अथवा कृषि आधारित उद्योगों से होती है। अगला है कृषि की परिभाषा। कृषि की परिभाषा में देखिएगा यहाँ पर मैं कुछ अंडरलाइन करूँगा। तो कृषि शब्द संस्कृत की कृष धातु से बना है। किससे बना है? कृष धातु से बना हुआ है। इसका अर्थ होता है खींचना, आकर्षित करना, जोतना या फिर प्राप्त करना होता है। किसका अर्थ होता है ये समझेंगे पहले कि कृषि शब्द संस्कृत की कृष धातु से लिया गया है, जिसका अर्थ होता है खींचना, आकर्षित करना, जोतना और प्राप्त करना। ठीक है, यहाँ तक बिल्कुल क्लियर होगा। आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा। कृषि, AGRICULTURE. AGRICULTURE शब्द लैटिन भाषा के शब्द एगर या फिर एग्री दोनों वहाँ पर ऑप्शन में हो सकते हैं क्वेश्चन में। तो एगर या एग्री तथा कल्चरा से लिया गया है, जिसका अर्थ होता है मृदा एवं कृषि कर्म करना। क्लियर है, बिल्कुल समझ में आ गया होगा। अगला पॉइंट देखते हैं यहाँ पर कि इस प्रकार कृषि विज्ञान एक विस्तृत शब्द है जिसमें फसल उत्पादन, पशुपालन, मछली पालन, वानिकी आदि के कार्य सभी समाहित होते हैं। ठीक है, ये भी आपको समझ में आ गया होगा बिल्कुल। अगला नेक्स्ट पॉइंट, नेक्स्ट पॉइंट क्या है? परिभाषा। इसमें देखिए यहाँ पर कि सामान्यतः जीवन निर्वाह व आर्थिक उद्देश्यों की पूर्ति के लिए फसल उत्पादन, पशुपालन आदि की कला व विज्ञान को क्या कहते हैं? कृषि विज्ञान कहते हैं। जीवन निर्वाह, आर्थिक उद्देश्यों की पूर्ति के लिए यदि फसल उत्पादन कर रहे हैं, पशुपालन कर रहे हैं, तो उस कला और उस साइंस को, विज्ञान को क्या कहेंगे? कृषि विज्ञान कहते हैं। क्लियर हो गया होगा बिल्कुल, समझ में भी आ रहा होगा। अगला पॉइंट देखिए यहाँ पर कि सन 1919, कब की बात हो रही है? 1919 में यह imperial agriculture research institute IARI के नाम से प्रचलित हुआ, जो हमारा कृषि अनुसंधान संस्थान है। आगे देखिए अभी समझ में आ जाएगा। तो हमारा जो कृषि अनुसंधान संस्थान है, एक मिनट दीजिए मुझे, ये देखिए, ये इस नाम से प्रचलित हुआ। किस नाम से प्रचलित हुआ? IARI के नाम से। अब देखिए इस संस्थानों में क्या होता था, सबसे पहले ये देखना महत्वपूर्ण है। तो इन संस्थानों में क्या होता था कि यहाँ पर फसलों और पशुओं के प्रजनन, मृदा विज्ञान, कीट एवं कवक विज्ञान और वनस्पति विज्ञान आदि विषयों के अनुसंधान हेतु व्यापक रूप से इन सभी के मैनेजमेंट के लिए और इन सभी के रोकथाम के लिए, जैसे कीट हो गया, रोग हो गया, कवक हो गया, इनकी रोकथाम के लिए और पशुओं के प्रजनन के लिए, मृदा विज्ञान के लिए इनमें क्या एक रूपरेखा तैयार कर की जाती थी, जिससे इन सभी का प्रबंधन और अच्छी तरह से इनकी तैयारी की जा सके। अगला पॉइंट देखिए यहाँ पर। आ गई बात वापस रिटर्न वही आई ए आर आई के बारे में। तो 7 नवंबर 1936 को बिहार में विनाशकारी बाढ़ के कारण क्षतिग्रस्त हुए पूसा इंस्टीट्यूट को नई दिल्ली या दिल्ली में स्थानांतरित किया गया, जिसे आज भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान के नाम से जाना जाता है, इंडियन AGRICULTURE रिसर्च इंस्टीट्यूट के नाम से जाना जाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, कृषि विज्ञान की शाखाओं के बारे में बात करते हैं। तो कृषि विज्ञान की सबसे प्रथम शाखा है एग्रोनॉमी, सस्य विज्ञान। इसके बारे में देखिए यहाँ पर कि ग्रीक भाषा के शब्द एग्रोस अर्थात इसका देखिए मैंने दोनों साथ में लिखे तो मैं आपको यहाँ पर समझा समझना थोड़ा सा कि ग्रीक भाषा के शब्द एग्रोस और नोमोस यह शब्द बना हुआ है। एग्रोनॉमी शब्द जो है वो दो शब्दों से बना हुआ है, एग्रोस प्लस नोमोस। तो यहाँ पर एग्रोस का अर्थ होता है खेत, अर्थात नोमोस का अर्थ होता है प्रबंधन, मैनेजमेंट, मैनेजमेंट करना। एग्रोस इंग्लिश में यदि लिखना चाहोगे तो फील्ड होती है और नोमोस का मीन्स होता है मैनेजमेंट। ठीक है, यहाँ तक बिल्कुल बात समझ में आ गई होगी। अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पर यह कृषि की एक विशेष शाखा है जिसका संबंध फसल उत्पादन एवं मृदा प्रबंधन से है। किससे? यह एक कृषि की एक विशेष शाखा है जिसमें क्या होता है, सिर्फ और सिर्फ फसल का उत्पादन और मृदा प्रबंधन किया जाता है। आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा और नंबर दो शाखा है उद्यान विज्ञान, बागवानी। तो बागवानी के बारे में यहाँ पर हॉर्टिकल्चर के बारे में बागवानी से संबंधित फसलों जैसे फल हो गया, सब्जी हो गया, पुष्प हो गया, तो फल सब्जी और पुष्प से संबंधित फसलों एवं कार्यों का अध्ययन किया जाता है। किस शाखा में? हमारी उद्यान विज्ञान की शाखा में करते हैं। अगला आता है पशुपालन एवं पशुधन उत्पादन। क्या आता है? पशुपालन एवं पशुधन उत्पादन। इसमें क्या होता है कि पशुओं को पालने का वैज्ञानिक अध्ययन इस शाखा के अंतर्गत किया जाता है। पशुओं को पालने का वैज्ञानिक अध्ययन किस शाखा में करते हैं? तो पशुपालन एवं पशुधन उत्पादन शाखा के अंतर्गत करते हैं। अब देखिए अगला पॉइंट क्या है, मधुमक्खी पालन, एपीकल्चर जिसे कहते हैं। तो एपीकल्चर में क्या होता है कि इस शाखा के अंतर्गत सभी मधुमक्खी पालन एवं शहद उत्पादन से संबंधित अध्ययन किया जाता है। यदि मधुमक्खियों को पालना है, उनका शहद का उत्पादन करना है, तो हम किस शाखा में पढ़ेंगे इसके बारे में? मधुमक्खी पालन एपीकल्चर की शाखा में यहाँ पर पढ़ने को मिलता है।
अब आता है मछली पालन, फिशरी जिसे कहते हैं। तो फिशरी में क्या होता है कि कृषि विज्ञान की इस शाखा के अंतर्गत मछली पालन एवं उत्पादन से संबंधित वैज्ञानिक अध्ययन करते हैं। अगली शाखा है रेशम कीट पालन। तो रेशम कीट पालन में क्या होता है कि यहाँ पर समझिएगा कि रेशम इस शाखा के अंतर्गत रेशम कीट पालन और रेशम उत्पादन का अध्ययन किया जाता है। अगला आता है लाख, लाख कल्चर। तो लाख उत्पादन में क्या होता है कि इस शाखा के अंतर्गत लाख उत्पादन से संबंधित अध्ययन किया जाता है। क्लियर हो गया होगा बिल्कुल, यहाँ तक किसी प्रकार का डाउट नहीं होगा। आगे देखिए अगली शाखा है वन विज्ञान, फॉरेस्ट्री। फॉरेस्ट्री में क्या होता है कि इसके अंतर्गत वनों में उगने वाले पौधों को उगाने एवं उनके उपयोग का वैज्ञानिक अध्ययन किया जाता है। कौन सी शाखा में? फॉरेस्ट्री में किया जाता है। क्लियर हो गया होगा। अगला पॉइंट देखते हैं, अगली शाखा तो मशरूम उत्पादन। अगली शाखा है मशरूम उत्पादन। इसमें क्या होता है कि मशरूम का उत्पादन वैज्ञानिक अध्ययन किया जाता है। इस शाखा के अंतर्गत क्या करते हैं, मशरूम का उत्पादन किस प्रकार से करना है उसकी स्टडी करते हैं, अध्ययन करते हैं। अगला है नंबर दस, कुक्कुट पालन। तो इस शाखा के अंतर्गत कुक्कुट यानी कि मुर्गी पालन का विस्तृत अध्ययन किया जाता है। क्लियर हो गया होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला पॉइंट कीट विज्ञान, एंटोमोलॉजी। एंटोमोलॉजी क्या होती है कि कृषि विज्ञान की इस शाखा में कीटों से, कीट से फसलों पर पड़ने वाले प्रभाव और उससे संबंधित वैज्ञानिक अध्ययन किया जाता है। कौन सी शाखा में? कीट विज्ञान की शाखा में करते हैं। समझ गए इस बात को। अगला देखिए पादप रोग विज्ञान, प्लांट पैथोलॉजी जिसे कहते हैं। तो पौधों पर लगने वाले विभिन्न रोगों और रोग कारक एवं उनके नियंत्रण का अध्ययन, नियंत्रण का उनके नियंत्रण का विस्तृत अध्ययन किसमें करते हैं? पादप रोग विज्ञान प्लांट पैथोलॉजी के अंतर्गत करते हैं। अगला है नंबर तेरह। तेरह में क्या है? AGRICULTURE एक्सटेंशन। कृषि अनुसंधान से प्राप्त नवीन तकनीकी जानकारी को किसान के खेत तक पहुंचाने का अध्ययन अनौपचारिक शिक्षा के माध्यम से इस शाखा में किया जाता है। ये इस शाखा में क्या करते हैं कि जो भी हमारे AGRICULTURE अनुसंधान जो होता है, कृषि अनुसंधान जो होता है, उसमें जो भी नई टेक्निक बना रहे हैं या नई टेक्निक की तैयारी हो रही है, तो उस टेक्निक को किसानों तक पहुंचाने के लिए एक शिक्षा के माध्यम से, अनौपचारिक शिक्षा के माध्यम से, उसे कहते हैं कृषि प्रसार या AGRICULTURE एक्सटेंशन। अगला है यहाँ पर कृषि अर्थशास्त्र, AGRICULTURE इकोनॉमिक्स। इसमें क्या होता है कि कृषि लागत एवं आय की गणना का विस्तृत अध्ययन इस शाखा में करते हैं। यानी कि कृषि में कितनी लागत लग रही है, उसमें उससे प्राप्त आय कितनी हो रही है, तो ये सभी गणना यानी कि उनको गिनना, उसका विस्तृत अध्ययन किसमें करते हैं? हमारी कृषि अर्थशास्त्र AGRICULTURE इकोनॉमिक्स में करते हैं। अब आता है भारतीय कृषि का महत्व। तो भारत में जलवायु, भारत जलवायु की विविधता वाला देश है। यहाँ अलग-अलग भौगोलिक खंडों से में वर्षा, तापमान, आर्द्रता, वायु दाब, वायु वेग का स्तर भी क्या होता है, अलग-अलग होता है। नंबर दो पॉइंट यहाँ पर कि देखिए यहाँ पर, क्योंकि कृषि के लिए उपयुक्त जलवायु, क्योंकि कृषि के लिए उपयुक्त जलवायु, भूमि, जल उन्नत बीज एवं मजदूर की आवश्यकता होती है। तो ये दो पॉइंट क्या थे हमारे, क्या थे? महत्व, भारतीय कृषि का महत्व था। तो आज की क्लास बस यहीं पर समाप्त करते हैं। कल की क्लास में हम भारतीय कृषि का निम्नलिखित महत्व इससे कंटिन्यू करेंगे। तो आई होप आज की क्लास आपको बेहतर लगी हो, अच्छी तरह से समझ में आया हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर देना। बाकी मिलते हैं नई क्लास के माध्यम से, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, बाय बाय।